स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको बताने जा रही हूँ आपकी फाइनल टर्म का सिलेबस और उसके बाद हम करेंगे लेसन टू, आओ चलें स्कूल और हमारी कक्षा चित्रवर्णन और कलम किताबें कविता कविता है ये। तो आइए सबसे पहले देखते हैं syllabus for final term. Lesson two, आओ चलें स्कूल। lesson six, छोटी ए ए, ओ, आओ, री की मात्रा, पेज फोर्टी थ्री से फिफ्टी सेवन। फिर lesson सेवन में अंग, अहा और चंद्र बिंदु की मात्रा फिफ्टी एट से सिक्सटी सेवन पेज। उसके बाद lesson नाइन में संयुक्त व्यंजन, संयुक्त अक्षर व द्वित व्यंजन और रेफ और प्रदेन की मात्राएं। ये जो lesson नाइन की मात्राएं हैं ये आपकी ऑरल हैं और lesson सिक्स और सेवन वाली जो हैं वो रिटन है। उसके बाद है lesson टेन, हम सब एक पूर्ण अभ्यास, पूरा अभ्यास करना है आपने। और lesson फिफ्टीन ठीक समय पर, ये भी आपका पूर्ण अभ्यास है और साथ में है फलों के नाम। तो ये था आपका सिलेबस फाइनल टर्म का। तो आइए सबसे पहले हम करते हैं आओ चलें स्कूल। lesson टू, आओ चलें स्कूल। चिंटू चित्रकथा। सुबह सुबह माँ चिंटू से बोली, चिंटू जल्दी उठ जाओ, आज तुम्हें स्कूल जाना है। माँ, मैं स्कूल क्या करूँगा? तुम वहाँ बहुत मज़े करोगे, अच्छे अच्छे खेल खिलौने, गाना गाओगे, खाना खाओगे और फिर घर वापस आ जाओगे। हाथी आओ, बंदर आओ, हम आज स्कूल जा रहे हैं। हाथी बंदर तुम्हारे साथ स्कूल नहीं जा सकते, ये घर पर ही रहेंगे। और माँ आप, मैं भी घर पर ही रहूँगी और तुम्हारे खिलौनों का ख्याल रखूँगी। तो ये जो चिंटू है, जैसे तुम फर्स्ट टाइम स्कूल आए थे और तुमने भी अपनी अपनी मम्मा से या पापा से ये क्वेश्चंस किए होंगे, तो वैसे ही जो चिंटू है वो भी अपनी मम्मा से क्वेश्चन कर रहा है और वो अपने पहले खिलौनों को बोलते कि चलो तुम भी स्कूल चलो, तो उसकी मम्मा उसको समझाती हैं कि ये स्कूल नहीं जाएंगे और फिर अपनी मम्मा से पूछता है कि माँ आप, तो वो बोलती हैं कि नहीं मैं भी नहीं जा रही, मैं घर पे तुम्हारे खिलौनों का ख्याल रखूँगी। अगर मेरे खिलौने मेरे साथ नहीं जाएंगे तो मैं स्कूल किसके साथ खेलूँगा? स्कूल में बहुत सारे खिलौने और दोस्त मिलेंगे, उन्हीं के साथ खेलना। अब माँ चिंटू को तैयार करके स्कूल छोड़ आई। वहाँ पर चिंटू ने मज़ेदार कहानियाँ और कविताएं सुनी, खिलौनों और दोस्तों के साथ भी खूब खेला।
जब माँ चिंटू को स्कूल से लेने आई तो वह बोला, माँ माँ, स्कूल में बहुत मज़ा आया। मैडम ने अच्छी अच्छी कहानी और कविता सुनाई। मेरे दोस्तों के साथ खूब, मैंने दोस्तों के साथ खूब मस्ती की। अब मैं तो रोज़ स्कूल जाऊंगा। अब चिंटू रोज़ तैयार होकर खुशी खुशी स्कूल जो है जाता है। तो जब फर्स्ट टाइम आप भी स्कूल गए होंगे, आपको भी पहले दिन डर लगा होगा, लेकिन बाद में धीरे धीरे आपको स्कूल में मज़ा आने लगा होगा। तो आइए अब हम देखते हैं हमारी कक्षा चित्र वर्णन। तो ये एक कक्षा है, क्लासरूम है। इसको देख के आपने बताना है कि इसमें क्या क्या हो रहा है, कि बच्चे बैठे हैं, उनकी यहाँ पे अध्यापिका भी हैं। तो ये देखिए, ये बच्चे बैठे यहाँ पे कलर्स कर रहे हैं। यहाँ पे भी बच्चे कुछ ड्राइंग्स बना रहे हैं। ये क्लासरूम है, क्लासरूम में ये देखिए ये चित्र लगे हुए हैं। और यहाँ पे भी बच्चे, ये लड़की यहाँ पे खड़ी है, ये बच्चा भी कुछ बोल रहा है उसको, ये बच्चे हंस रहे हैं, बातें कर रहे हैं और साथ साथ में पढ़ाई कलरिंग कर रहे हैं, है ना। तो ये है आपका चित्र वर्णन। तो इसको आपने देखकर लिखना है कि आपने इस कक्षा में क्या क्या देखा, यही इसका चित्र वर्णन है। उसके बाद नेक्स्ट है कलम किताबें कविता, पेज नंबर है सिक्सटीन। तो आइए पढ़ते हैं। कलम किताबें बस्ता लेकर अब दिन शाला चलने के। कहते कलम किताबें और बस्ता, बस्ता क्या होता है? बैग को लेकर अब दिन शाला चलने के। शाला किसको बोल रहे हैं? स्कूल। स्कूल चलने के दिन है। नए नए अब दोस्त बनेंगे, मिलजुल खाना खाएंगे। अब क्या होगा? अब हमारे नए नए दोस्त बनेंगे और हम मिलजुल कर खाना खाएंगे। खूब खेलेंगे, खूब पढ़ेंगे, हरदम आगे हम बढ़ेंगे। खूब खेलेंगे और खूब पढ़ेंगे और हम हर दिन क्या होगा? हम हरदम आगे बढ़ेंगे। कलम किताबें बस्ता लेकर अब दिन शाला चलने के। तो कलम किताबें और बस्ता लेके कौन से दिन आ गए हैं? अब स्कूल जाने के दिन आ गए हैं। तो बच्चों ये देखिए, जो चीज़ें कक्षा में दिखाई देती हैं उनमें राइट का निशान लगाना है आपने। तो ये क्या है? चेयर। तो ये कक्षा में होती है, यहाँ पे राइट टिक कर दो। ये ब्लैक बोर्ड है, ये भी हमारी कक्षा में होता है, टिक कर दो। और ये है चॉक बॉक्स, तो ये भी हमारी कक्षा में होता है, इसको भी टिक कर दो। ये टेलीविज़न हमारी कक्षा में नहीं होता तो इसको क्रॉस करना है। बेड भी नहीं होता, इसको क्रॉस करना है। और नेक्स्ट क्या है ये? ये कूड़ादान है, ये होता है। अलमीरा नहीं होती, इसको क्रॉस कर दीजिए। और जो पंखा है वो हमारी कक्षा में लगा होता है ना, तो इसको हमने क्या कर देना है? टिक कर देना है। तो बच्चों ये जो कविता है कलमें किताबें, ये आपने ऑरली इसको लर्न करना है और इसके इसकी रीडिंग की प्रैक्टिस करनी है। और ये जो क्वेश्चन आंसर्स हैं, दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताओ, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। Thank you, have a good day.